स्वागत है आपका Green Leaves चैनल पर। अगर आपके पास Jade Plant है तो आप एक Jade Plant से कई सारे प्लांट तैयार कर सकते हैं। Jade Plant एक ऐसा प्लांट है जिसकी कटिंग बहुत आसानी से चल जाती है। ये एक इजी ग्रोइंग प्लांट है, तो इससे आप छोटे-छोटे प्लांटर जो हैं आसानी से तैयार कर सकते हैं। Jade Plant की कटिंग को किस तरह से आसानी से लगाया जा सकता है, चलिए जानते हैं इस वीडियो में। आप अपने Jade Plant में से कटिंग ले लीजिए, कहीं से भी आप कटिंग ले सकते हैं और आपको जितना बड़ा प्लांटर बनाना है आप उसके अकॉर्डिंग कटिंग ले लीजिए। अब आप कटिंग में नीचे से तीन चार पत्तियां हटाकर जो आपका पॉट है उसमें उसको लगा दीजिए। तकरीबन दो नॉट जो हैं वो मिट्टी के अंदर रहें तो बेहतर होगा, इससे जो है जड़ें वो अच्छे से पकड़ सकता है। और जो हमारी मिट्टी हो वो बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं होनी चाहिए। तो आप जब इसको लगाएं तो उससे थोड़ी देर पहले इसमें पानी डाल दें ताकि मिट्टी हल्की हल्की सी गीली हो, उसमें नमी हो। आप अपने अकॉर्डिंग चाहे जितनी उसमें कटिंग लगा सकते हैं, अपने पॉट के अकॉर्डिंग उसमें कटिंग लगा लीजिए। ये कटिंग बहुत आसानी से चल जाएंगी, इनको ग्रो करना बहुत ही आसान होता है। एक बात का हमेशा ध्यान रखें, जब भी आप इस तरीके से कटिंग लगाएं तो मिट्टी को अच्छे से प्रेस करते रहें, खूब अच्छे से उसे प्रेस कर दीजिए ताकि उसमें कोई भी अंदर एयर पॉकेट ना रहे। हम इस प्लांट को इसकी पत्तियों से भी तैयार कर सकते हैं। जो पत्तियां हमने नीचे से अभी हटाई हैं, हम उन पत्तियों को भी अगर इस मिट्टी में लगा दें तो इससे भी जो Jade Plant है वो ग्रो किया जा सकता है। अब हम इसके ऊपर हल्का सा वाटर स्प्रिंकल कर देंगे, हल्का हल्का पानी डाल देंगे और इसको एक सेमी शेड एरिया में इसको रखेंगे। थोड़े ही दिनों में ये जो है प्लांट जो है अपनी रूट्स ले लेगा और इस तरह से एक और हमारा Jade Plant जो है रेडी हो गया। हम इसको सेमी शेड एरिया में रखेंगे और बाद में इसको धूप में हम रख सकते हैं। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। जल्दी ही मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। Thanks for watching.